जब भी ये रिष्टा क्या कहलाता है की बात होती है तो शिवांगी जोशी और मोहसिन खान का नाम जरूर सामने आता है जिनकी केमेस्ट्री को दर्शक काफी जादा पसंद करते हैं और यही वज़े है कि दोनों के लिंक अप और रेग अप की खबरें आती रहती हैं लेकिन दोस्तों जब भी शिवांगी जोशी का नाम मोहसिन खान के साथ जोड़ा जाता है तो शिवांगी को काफी बुरा लगता है पर उन्होंने कभी भी कुछ कहा नहीं मगर इस बार जब शिवांगी जोशी का नाम मोहसिन खान के साथ जोड़ा गया तो वो भड़ा कुठी और उन्होंने बहुत कुछ कहा भी था जिसे जानकर आप काफी हैरान रह जाएंगे तो चलिए जानते हैं कि आखिर शिवांगी जोशी ने क्या कहा है मगर इसके बारे में जानने से पहले आप हमारे इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें दोस्तों इस बात से तो हर कोई वाकि साथ ही ओफ स्क्रीन भी इन दोनों की जोड़ी काफी बेमसाल रही थी और टीवी के मशूर कपल में अपना नाम शुमार किया यही वज़े है कि इन दोनों के हमेशा एक साथ होने की वज़े से दर्शकों को लगा था कि ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं जिसके च बोला गया था कि अब शिवांगी जोशी और मोसन के बीच सब कुछ खत्म हो चुका था मगर शिवांगी जब भी ऐसी खबरें अपने बारे में सुनती थी तो उन्हें काफी हट होता था पर उन्होंने कभी भी कुछ नहीं कहा मगर हाली में उन्होंने एक इंटर्व्यू दिया था जिसे काफी तोड मरोड कर मीडिया में पेश किया गया जिस पर शिवांगी ने अपने इंस्टाग्राम पर लिखा कि मेरे इस इंटर्व्यू को काफी जादा मिसलीड किया गया है और जिस तरह से उसे पेश किया गया है उसमें तो मेरे पूरे बयान का रुखी ब जराने वाले हैं इसी के साथ शिवांगी जोशी ने इंस्टाग्राम अकाउंट पर आगे लिखा कि मैंने ये जरूर कहा था कि नायरा के किरदार से मुझे काफी दिक्कत होगी और अभी हमें इतना टाइम नहीं मिलता है कि हम मिल पाएं मगर इससे मेरा मतलब पूरे ये उन सब के साथ काफी अच्छा है और पता नहीं क्यों मीडिया हमेशा बातों को तोड मरोड कर अपने हिसाब से पेश कर देती है तोस्तों आपको क्या लगता है क्या शिवांगी जोशी का मतलब ये रिष्टा क्या कहलाता है कि कास्ट से था या फिर मोहसिन खान से आप हमे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही ऐसी ही और खबरे जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले